सीनियर और जूनियर का इंटरेक्शन पॉजिटिव फॉर्मेट में क्या अभी भी होना ही चाहिए?
देखिए, मैं मानता हूँ कि होना चाहिए।
अभी जो जिनकी हाइट थोड़ी कम है, जो पैरालंपिक्स में गोल्ड जेवलिन थ्रो में लेके आए, उसमें उन्होंने कहा कि लोग मजाक उड़ाते थे उनकी। लॉ के कारण, कानून के कारण लोग डर रहे हैं, कुछ काम नहीं करते हैं। ज़्यादातर लोग कानून के भय से बदमाशी नहीं करते हैं, लेकिन कुछ लोग एथिक्स को किनारे रख दे, खूंटी पे टांग के आते हैं।
जी।
जो अपने यहाँ कहा जाता है कि वो घर से निकले और उन्होंने खूंटी पे टांग दिया है एथिक्स को। जैसे पटरी पर आजकल जिस तरह से कुछ लोग रख दे रहे हैं कई बार, हालांकि वो कई बार वो टेररिस्ट एक्टिविटी नहीं कर रहे होते हैं। नमस्कार, मैं हूं आलोक शुक्ला। मेरे साथ एक बहुत ही खास मेहमान जुड़े हुए हैं जिनको सुनने के बाद आपको जीवन में एक दिशा मिलेगी, क्योंकि उनका एक्सपीरियंस, उनका जो अनुभव है वो आपके बहुत काम आएगा, खासकर विद्यार्थियों के बहुत काम आएगा। स्टूडेंट बहुत कुछ अपने लाइफ में बेहतर कर पाएंगे उनकी बातों को सुनने के बाद। जी हाँ, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं एस एम शर्मा जी, जो लखनऊ मंडल के DRM हैं और I R S M E mechanical engineering, वो हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
जिस तरह की बात आजकल देखने में आती है, तमाम बच्चे जो है बहुत कुछ करना चाहते हैं, अपने जीवन में अचीव करना चाहते हैं, और जाहिर है वो हमारे देश के लिए भी काफ़ी बेनिफिशियल हो सकता है, क्योंकि वो एक एसेट है।
जी।
जो एनर्जी हमारे युवाओं में है, जो हमारे यूथ में है, और जो हमारे बच्चे धीरे धीरे प्रोग्रेस करेंगे, उनके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं और वो देश के लिए भी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करते हैं।
जी।
तो सर, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपका जीवन कैसे शुरू हुआ, जब कैसे कहाँ जन्म हुआ, उसके बाद कैसे आप जो है रेलवेज़ की तरफ उन्मुक्त हुए, कैसे आपकी पढ़ाई लिखाई क्या हुई। मैं अर्ली लाइफ के बारे में आपसे जानना चाहूँगा।
तो आ, मेरा जन्म नई दिल्ली में हुआ था और आ, मैं भी सेकंड जनरेशन रेलवे मैन हूँ। तो मेरे फादर रेलवे में थे और आ, मेरी पढ़ाई की शुरुआत लखनऊ से ही हुई। यहाँ सेंट मेरीज स्कूल है आर डी एस ओ में, वहाँ से शुरुआत हुई और मेरे करीब दस स्कूल चेंजेस हुए बारह सालों में, तो मेरे को कभी घबराहट नहीं होती थी। पटना में भी मैं सेंट माइकल्स में पढ़ा हूँ, डॉन बॉस्को लिलुआ, लखनऊ, ये कलकत्ता में डॉन बॉस्को दिल्ली, और सौभाग्य से मेरे फादर बगदाद में पोस्टेड थे, so Indian Central School Baghdad में भी पढ़ाई हुई। डीएवी जी, राइट्स के थ्रू गए थे।
बगदाद में भी पोस्टेड रहे हैं
और डीएवी स्कूल चंडीगढ़ में मैं हॉस्टल में रहा, फिर बिरला स्कूल कलकत्ता। सो इस तरीके से मेरे रहे और कॉलेज में भी यही रहा। मेरे सारे एंट्रेंस एग्ज़ाम्स क्लियर हो गए थे, तो फाइनली I T B H U मैंने चुना था और मैं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग कर रहा था। और उसके बाद रेलवे का ही एक एग्ज़ाम होता है यूपीएससी का, एस सी आर ए का, वो मैंने क्वालिफाई किया और फिर मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग स्ट्रीम मैंने रेलवे की ज्वाइन की। और काफ़ी साल ऐसे चलती रही नौकरी, फिर लगा कि कुछ नया सीखना चाहिए तो मैंने एक साल छुट्टी ली थी और अपना मास्टर्स इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन मैंने नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर से किया। फिर लौटा और फिर मन किया थोड़ा और पढ़ूं, सो तीन महीने के लिए मैं as a Chevening scholar University of Oxford भी गया। सो धीरे धीरे पढ़ाई चल रही है और नया कुछ सीखते जा रहे हैं हम लोग।
मतलब जो जर्नी है पढ़ाई की वो आपकी रुक नहीं रही है, वो लगातार आप उस पर आगे बढ़ते जा रहे हैं।
जी एकदम।
अच्छा सर, हम आपसे एक बात ये जानना चाहेंगे कि जिस तरह से आप अपने बारे में बता रहे हैं, एक बात तो इससे साफ हो गई कि आप जो है अपने पापा के बहुत अच्छे बच्चे हैं, बदमाशी वगैरह नहीं करते थे। <laughs>
नहीं नहीं, बदमाशी भी हम लोग बहुत करते थे और मैंने बताया मैं नाइन्थ टेंथ में हॉस्टल में भी था, सो बदमाशी तो हम लोग ने खूब की है।
जी। जी।
वहाँ पे रात में जैसे लाइट्स बंद हो जाती थी तो रात में हलवा बनाना, खाना, और ख़ासकर जो डे स्कॉलर्स होते थे उनको हम बहुत परेशान करते थे हम लोग, और कई बार पिटाई भी होती थी, जो टीचर्स हैं वो पिटाई भी कर देते थे, बट बहुत अच्छा रहा और काफ़ी बदमाशी की है।
जी। गिटार बजाने वाला बनारस में बड़ा क्रेज हुआ करता था हम लोगों के टाइम पे, आप लोगों के टाइम पे तो और रहा होगा। घाट वगैरह पे जाते थे, वहाँ गिटार बजाने वाले बच्चे उनके साथ लड़के लड़कियाँ बैठ के बड़ा एंजॉय करते थे।
एकदम वो करते थे। और एक काशी यात्रा करके हम लोग का कल्चरल फेस्ट होता था, तो उसमें हाँ उसमें परफॉर्म करते थे।
जी जी, अभी भी होता है वो।
और घाट पे आपने कहा तो वहाँ जाके बोटिंग करी और हम लोग तरबूज वरबूज मज़े से खा रहे हैं और रामनगर तक आ जाते थे, तो वो काफ़ी यादें हैं। और पूरा ऑफ कोर्स बनारस उसमें साइकिल पे ही घूमते थे हम लोग।
सीनियर और जूनियर का इंटरेक्शन पॉजिटिव फॉर्मेट में क्या अभी भी होना ही चाहिए?
देखिए, मैं मानता हूँ कि होना चाहिए, क्योंकि जैसे खासकर जब बच्चे ट्वेल्थ के बाद आते हैं, इलेवेंथ ट्वेल्थ में काफ़ी इंट्रोवर्ट होते हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं, फिर अचानक कॉलेज में आते हैं और उस दौरान अब बीच में जैसे कोविड भी था, वो जो बैचेस निकले हैं वो जो सोशल इंटरेक्शन है वो होना ज़रूरी है। आजकल हर आदमी अगर सोचे कि मोबाइल पे कुछ मैंने डाल दिया Instagram पे या Facebook पे, तो वो दुनिया नहीं है। असली दुनिया तो जैसे आप और हम बैठ के बात कर रहे हैं, सो ये असली दुनिया है। तो अगर अपने सीनियर्स को जानेंगे तो हमें पता है कि जो हम अपना प्रोफेशनली चूज़ कर रहे हैं करियर, क्योंकि वो हमसे उसी लाइन में आगे हैं दो तीन साल, तो वो हमको और अच्छा गाइड कर पाएंगे और जो उनको समस्याएं फील कर रहे हैं वो लोग, वो भी हमको पहले ही पता लगेंगे। So we are better prepared for the future, मैं ये सोचता हूँ।
बहुत अच्छी बात बताई कि गिर के उठना क्या होता है ये जानना बहुत ज़रूरी है। इससे बच्चा जो है मेंटल ट्रॉमा में कभी नहीं जाएगा। अगर वो फेल भी होगा तो कभी वो मेंटली जो है वो उसका, जैसे हम लोग ही कई सारी परीक्षाओं में फेल हो गए, नहीं हुआ, कई बार हम लोग बहुत कर, अच्छा करने की कोशिश करते हैं, नहीं हो पाता है।
तो हम उससे हतोत्साहित नहीं होते हैं। हमको लगता है कि अगली बार फिर से जब अगला इंटरव्यू करेंगे तो वो वाला अच्छा करेंगे।
तो यस यस एकदम।
भरसक ये भी सही हो सकता है कि वो भी अच्छा ना हो, लेकिन फिर भी हम होप नहीं छोड़ते, हम सोचते हैं कि अगला वाला और अच्छा करेंगे। तो ये चीज़ जो आपने बताई कि गिर के उठना मेन चीज़ होती है, बिल्कुल ठीक आपने कहा। अभी जो जिनकी हाइट थोड़ी कम है, जो पैरालंपिक्स में गोल्ड जेवलिन थ्रो में लेके आए, उनका एक इंटरव्यू मैंने देखा कहीं, उसमें उन्होंने कहा कि लोग मजाक उड़ाते थे उनकी हाइट का, कई बार उनको डिमोरलाइज करते थे। जो इस तरह के एलिमेंट है सोसाइटी में जो डिमोरलाइज करते हैं, कभी-कभी वो टीचर भी होते हैं, बच्चों के टीचर भी डिमोरलाइज कर, कभी-कभी आस पड़ोस में होते हैं, कभी-कभी तो कई बार माँ-बाप भी होते हैं।
यस।
ऐसे में उनके लिए क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि ये मैसेज बहुत ज़रूरी है उनके पास तक जाना कि किसी बच्चे को डिमोरलाइज करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, या किस तरह से उनको आप कहना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए अ, मैं यही कहूँगा कि कई बार एज पेरेंट्स हम लोग भी गलती करते हैं कि हम अ, जो अपने सपने साकार नहीं कर पाए वो कोशिश करते हैं कि अपने बच्चों से करा लें, और कई बार हम उनको फोर्स भी करते हैं कि उस करियर में जाइए जो हो सकता है उनको पसंद ना हो। तो आई थिंक हमको फ्रीडम फ्लेक्सिबिलिटी देनी चाहिए, देखना चाहिए बच्चा किस डायरेक्शन में जाना चाहता है, क्या उसको पसंद है, और उसमें हम गाइड करें और सही लोगों से गाइड करवाएँ उसको, ताकि वो उसमें एक्सेल कर सके। हर आदमी देखिए यूपीएससी नहीं क्वालिफाई कर सकता, मतलब अगर दस हज़ार में एक कर जाएगा तो बाकी क्या करें। तो आपके पास यही नहीं है कि एक ही एम लेके चलिए, आपको एक प्लान बी भी रखना चाहिए। बट मैं यही कहूँगा पेरेंट्स को कि आप फोर्स ना करें। कोई अगर इंजीनियर बनना चाहता है बनने दीजिए, कोई डॉक्टर, कोई लॉयर, कोई कुछ, इतनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, कोई जर्नलिज्म में जाना चाहता है, कोई कुछ भी करना चाहे, वी हैव टू सी. अगर वो बच्चा एंजॉय नहीं करेगा तो हो सकता है लाइफ में जब तीस पैंतीस की एज में पहुंचेगा तब वो सोचेगा यार ये गलती थी, मैं तो ये करना चाहता हूँ, तब स्विच करना बड़ा मुश्किल होता है। तो जो वो परस्यू करना चाहते हैं थोड़ा सा हमारे को सहानुभूतिपूर्वक और you know as parents, as a big mentor हमको और स्कूल्स में भी टीचर्स को भी हेल्प करना चाहिए।
सड़क के किनारे रील बनाएंगे पटरी पर तो आरपीएफ आएगी और पकड़ के ले जाएगी, पुलिस ले जाएगी। आजकल बड़ा रील बन रहा है, मैं अभी उस पर आऊंगा। और मान लीजिए कि रूल ऑफ लॉ है, लॉ के कारण, कानून के कारण लोग डर रहे हैं, कुछ काम नहीं करते हैं। ज़्यादातर लोग कानून के भय से बदमाशी नहीं करते हैं, लेकिन कुछ लोग एथिक्स को किनारे रख दे, खूंटी पे टांग के आते हैं।
जी।
जो अपने यहाँ कहा जाता है कि वो घर से निकले और उन्होंने खूंटी पे टांग दिया है एथिक्स को। ऐसे लोगों को क्या कहना चाहेंगे?
हाँ, मैं देखिए एक एग्जांपल देना चाहूँगा जापान का। वहाँ पे अ, बच्चे बचपन से सीखते हैं, that is the way of life.
अगर पंक्चुअल होना है तो it is way of life. School में आ, मैं जब सिंगापुर में भी पढ़ रहा था तो हम लोग जापान भी गए थे और मुझे याद है जो हमारे जापानी दोस्त थे वो मीटिंग के दस मिनट पहले से ही परेशान होते थे कि हमको सबको टाइम पे पहुंचना है। वो उनके ब्रेन में इनग्रेन्ड था शुरू से। तो आ, कुछ चीज़ें हमारे जो फैमिली की साइड से आती हैं और जो ट्रेडिशंस हैं वो हम सीखते हैं, कुछ हमारा जो कल्चर है, बट इसी में हमारे को अपना जो सही लगता है या गलत वो हम लोग डिसाइड करते हैं एज इंडिविजुअल ह्यूमन बींग्स, और हम अपना लेवल सेट करते हैं कि हम कहाँ जाना चाहते हैं। बिकॉज आई मीन मैं कहूँ इंटीग्रिटी इज़ कि जब दूसरे नहीं वॉच कर रहे तब मैं कैसे बिहेव करता हूँ, उस डर से नहीं कि क्या है, मैं एज अ पर्सन क्या सोचता हूँ कि सही है या गलत है और मेरे को क्या करना चाहिए as a good human being, as a good individual, as a good citizen of this country. तो अगर जैसे रेलवे है, रेलवे में टिकट लेना, हो सकता है मैं पकड़ा ना जाऊं, बट जब मेरे को पता है कि 58% मेरे को डिस्काउंट ऑलरेडी रेलवे दे रही है, सब्सिडी दे रही है, तो मेरी मॉरल वैल्यूज़ भी बतानी चाहिए कि मेरे को टिकट लेना है। अंदर से आना चाहिए कि भाई अगर मैं दूंगा तभी सर्विसेज बढ़ेंगी, तो वो अंदर से लाना है वो फीलिंग। और अगर मैं ये सारी चीज़ों को प्यार करूंगा जो गवर्नमेंट प्रॉपर्टी है खासकर, तो उसकी उसको मैं उसी तरीके से देखूंगा जैसे मैं अपना देखता हूँ।
जैसे पटरी पर आजकल जिस तरह से कुछ लोग रख दे रहे हैं, कई बार हालांकि वो कई बार वो टेररिस्ट एक्टिविटी नहीं कर रहे होते हैं, कई बार तो उनका उद्देश्य यही होता है कि वो ट्रेन को पलटाना चाहते हैं या कुछ इस तरह का करना चाहते हैं।
जी जी,
ऐसे खतरनाक लोग भी हैं, लेकिन कुछ लोग क्या है कि उसको जैसे कोई पतला चिप या रॉड रख दिया उन्होंने पटरी पे कि ट्रेन जाएगी तो वो चिपटा होता है या नहीं, क्योंकि जब पकड़े जाते हैं लोग तो जब उनसे सुना जाता है तो हम लोग सुनते हैं कि वो क्या बोल रहे हैं,
क्या बोल रहे हैं एकदम।
कि उनको रील बनानी थी।
अगर आप कोई वीडियो बना रहे हैं विदाउट अप्रूवल, और खासकर अगर आप बना रहे हैं for any commercial purpose, it is a crime और आरपीएफ आपके अगेंस्ट एक केस भी दर्ज कर सकती है, और हमने कई किए भी हैं। आपने जैसे बताया कई लोगों ने कुछ रखा, तो हमने पकड़े भी हैं, केस भी दर्ज किए हैं, और इस बार हम लोग काफ़ी तेज़ी से कर रहे हैं बिकॉज हमें नहीं पता कि आपका इकोनॉमिक एंगल है या सिक्योरिटी का एंगल है, तो हम तो सिक्योरिटी का एंगल लेके ही चलेंगे और हम केस दर्ज।
मतलब हमारा ये उद्देश्य होगा कि हम प्राइमरी जो पंद्रह सौ लोग ट्रेन में हैं, कई बार पंद्रह सौ से ज़्यादा होते, पंद्रह सौ तो सीटें होती हैं, लेकिन जो हम व्यवहारिक पक्ष जानते हैं करीब दो से ढाई हज़ार लोग, दो हज़ार लोग अगर ट्रेन में यात्रा कर रहे हैं और आप कोई भी सिक्योरिटी कंसर्न क्रिएट करते हैं ये आप जान सकते होंगे कि सिक्योरिटी कंसर्न है या रील का कंसर्न है, लेकिन हमारी प्रायोरिटी यही है कि वो सिक्योरिटी कंसर्न है, वो दो हज़ार लोगों की जान बचाने के लिए हमें जो भी स्टेप लेने होंगे कानूनी तौर पर वो हम लेंगे ही।
जी, जी, जी जी। एकदम लेंगे हम। जी।
और बिल्कुल ठीक बात आपने कही। माँ बाप कई बार बच्चों को आ, कुछ चीज़ें करने के लिए मजबूर कर देते हैं और उनका ये मानना होता है, और कई बार बच्चों को भी लगता है कि गवर्नमेंट जॉब ही मतलब कुर्सी तोड़ने का एक मौका मिल जाएगा, आराम से बैठो आप, है ना, ऐसा उनका मानना है। लेकिन मैं भी जानता हूं, आप भी जानते हैं कि गवर्नमेंट जॉब में काम आजकल बहुत है, इतना काम है।
जी।
मैं कई ऑफिसर्स को जानता हूं, कई पुलिसमैन्स को जानता हूं जो घर पे सुबह सात बजे चलते हैं और रात के दो बजे वो अपने घर पहुंचते हैं। अगर कोई लखनऊ में या कहीं किसी इम्पोर्टेंट ज़िले में या किसी ज़िले में अगर थाना अध्यक्ष है या पुलिसमैन है, और सबकी ड्यूटी तो टाइम पे टाइम होती है, लेकिन आरपीएफ हो, ये लोग अपनी ड्यूटी से ज़्यादा काम करते हैं, क्योंकि कोई भरोसा नहीं है कि कब क्या घटना हो जाए।
एकदम।
कई बार उनको आगे भी बढ़ना पड़ता है, कई बार ट्रेन लेट हो गई या कई बार रात को कुछ मैटर हो गया तो उनको जाना पड़ता है।
जी।
या आप लोग भी कई बार आए, वर्कलोड ज़्यादा है तो छः बजे तक का टाइम है, लेकिन ग्यारह बजे तक, दस बजे तक बैठते हैं, जो हम जानते हैं।
जी।
कई बार ऐसे ऑफिसर्स हमें मिल जाते हैं, हम निकल रहे होते हैं तो चाय पीने रुके तो कहे अरे सर कहाँ, तो बोले अरे भाई अभी तो ड्यूटी से आ रहे हैं। तो हमने कहा भाई इतनी रात को ड्यूटी? बोले नहीं काम है इतना, गवर्नमेंट जो है बहुत प्रोएक्टिवली वर्क कर रही है। तो ऐसे लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे जो केवल गवर्नमेंट जॉब पे ही फोकस करते हैं और एक आदमी जो मात्र प्यून की नौकरी के लिए पीएचडी किया हुआ आदमी फॉर्म भर देता है, मतलब एक्सेस मतलब वर्कलोड हो जाता है एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट पर। तो ऐसे लोगों को क्या कहना चाहेंगे कि क्या गवर्नमेंट जॉब ही महत्वपूर्ण है या वो और भी कुछ कर सकते हैं?
देखिए, government jobs are just a part. आपने जो चीज़ की पढ़ाई की है, और मैं ये मानता हूँ कि जो भी कॉलेज में पढ़ाई हो रही है, खासकर अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज के पढ़े हुए हैं, तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ने सब्सिडाइज़ कर रखा है, क्योंकि आपसे फ़ीस लेते नहीं हैं, बट इतना ज़्यादा एफर्ट करके आपको मानिए पीएचडी बनाया या आपको टेक्निकल साइड में या डॉक्टर बनाया, तो आपको पहले तो आपका दायित्व है कि आप उसको परस्यू करें, और जो गवर्नमेंट ने आपको इतना हेल्प किया है आप पब्लिक को वापस दें। आप डॉक्टर हैं तो डॉक्टरी करके लोगों की हेल्थ इंप्रूव कराइए। अगर आप इंजीनियर हैं, रिटर्न बैक टू सोसाइटी जो आपने लिया है।
रिटर्न बैक करें आप।
बट ठीक है, आप करियर चूज़ करें जैसा है, आपको फ्रीडम है पूरा।
गवर्नमेंट जॉब्स अच्छे हैं, बट जैसा आपने कहा कि कुछ लोग कहते हैं कि हम कुर्सियाँ तोड़ें, वो नहीं है। आजकल वैसा कुछ नहीं है। आजकल जितना ये डिजिटाइजेशन से ट्रांसपेरेंसी आई है, एफिशिएंसी भी आई है। अब हमारे यहाँ आप रेलवेज़ में ही देखिए, रेल मदद ऐप चलती है, Twitter चलता है, कोई भी किसी माध्यम से सोशल मीडिया से आदमी कांटेक्ट कर सकता है, फ़ोन से भी करते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेजेस भी आते हैं, जिसको जो समस्या है वो पहुँच जाती है सही जगह। एंड हम लोग का प्रयास रहता है विद इन हाफ एन आवर उसका निवारण हो। तो कोई भी एजेंसी है, मानिए किसी को कोई मेडिकल इमरजेंसी हो गई तो हम ट्रेन पे डॉक्टर पहुंचाने की कोशिश करेंगे, कोई सिक्योरिटी एंगल है तो आरपीएफ वाले जैसे आपने कहा जाएंगे, या किसी भी तरीके से बिहाइंड द सीन्स बहुत काम होता है। सो, अब आप सोचिए कि करीब साढ़े तेरह लाख लोग हैं रेलवे में और हम लोग दिन की करीब साढ़े बाईस हज़ार गाड़ियाँ चलाते हैं, तो एक एक गाड़ी चलाने में कितने लोगों का, साढ़े बाईस हज़ार गाड़ियाँ पर डे चलती हैं।
कितनी? साढ़े, मुझे लगता है कि दुनिया में हमसे ज़्यादा किसी के पास नहीं होंगे।
हमसे नहीं है, नहीं है। जो हमारे करीब सत्तर हज़ार प्लस कोच हैं, we are number one in the world in terms of coaches, wagons. अब लोकोमोटिव्स भी हमारे बढ़ते जा रहे हैं, तो धीरे धीरे हमारा जो नेटवर्क है अभी फोर्थ लार्जेस्ट है, बट I am sure बहुत जल्दी ये पिकअप करेगा, बिकॉज अब हम कैपेसिटी अहेड ऑफ डिमांड बना रहे हैं, जो हमारा नया नेशनल रेल प्लान है। बट वी आर डाइग्रेसिंग. आपका जो सवाल था,
नहीं, इस पे भी हम आएंगे, क्योंकि इतना कुछ बन रहा है, इतना कुछ हो रहा है, तो रोजगार भी तो इससे सृजित हो रहा है।
हाँ यस, तो वही मैंने कहा, जो इसका लिंकेजेस मैंने कहे थे साढ़े पाँच, एक रुपया जो लगा तो साढ़े पाँच रुपया सोसाइटी को दिया जाता है, वो रोजगार ही जनरेट कर रहा है रेलवे। रेलवे चाहे कंस्ट्रक्शन की तरफ से करा रहा है, चाहे आफ्टर कंस्ट्रक्शन, बट ऐसे ही अलग अलग जितने गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं उनमें रोज़गार आ रहा है। और लास्ट ईयर भी इतने रोज़गार मिला हुए, इतने लोग भरे, आप लखनऊ मंडल में ही देखें करीब अठारह सौ कर्मचारी यहाँ पे भी भर्ती हुए हैं। अभी फिर हमारे इंडेंट लगे हैं, इस साल फिर आ जाएंगे। सो ये अपॉर्चुनिटीज़ हैं गवर्नमेंट जॉब्स के लिए, बट जितना पढ़ा है उस हिसाब से आप लीजिए, नहीं तो आपको सेटिस्फैक्शन नहीं मिले हो सकता है बाद में। और ये ऐसा नहीं है कि बैठ के टाइम पास वाला है, काम होना है तो होना है। सो, और हर चीज़ टारगेटेड वे में डिलीवर होनी है, दैट इज़ द मैंडेट. तो सबको मेहनत करनी है, जब टीम वर्क होगा तभी हो सकता है। बट प्राइवेट में भी बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्योंकि मानिए एक गवर्नमेंट जैसे स्टेशन रीडेवलप हो रहा है हमारा लखनऊ का, अब कोई एक एजेंसी कराएगी, प्राइवेट में भी इतने हज़ारों लोगों को नौकरी मिलेगी उसमें, चाहे उसके डिज़ाइन के लिए हो, चाहे एग्जीक्यूशन के लिए हो, चाहे इलेक्ट्रिकल वर्क्स हो, चाहे सिग्नलिंग वर्क्स हो, चाहे ट्रांसपोर्ट प्लानिंग हो, कुछ भी हो, तो उतनी तरीके के जॉब्स जनरेट हो रहे हैं, प्राइवेट में भी हो रहे हैं, इधर भी हो रहे हैं। तो बच्चों को देखना चाहिए जो उनको मतलब खुशी देता है उस तरफ जाएं। यही नहीं कि एक टुक देख रहे हैं। हमने भी नहीं सोचा था कि हम सरकारी नौकरी ज्वाइन करेंगे, बट ठीक है, हो गया तो हो गया। अब मेरे बच्चे हैं, दे ऑल्सो थिंक अदरवाइज, उनके ऑप्शन है, आपको करना है, आप चाहिए सरकारी करिए, नहीं तो नॉन सरकारी करिए, जैसा भी है।
मैंने भी कई ऐसे ऑफिसर्स को देखा है, कई आईएएस, सीनियर आईएएस जिनसे मैं परिचित हूँ, उनके बच्चे ना उन्होंने यूपीएससी का फॉर्म भरा, ऐसा भी नहीं कि वो अ, मतलब पढ़ाई में कमज़ोर है या ऐसा कुछ है। मेरे अपने एक रिलेटिव हैं, बड़े पद पर रहे, गुजरात में डीजीपी रहे, उनके बच्चे गवर्नमेंट जॉब की तरफ नहीं गए।
जी।
ऐसे एक और अधिकारी को मैं जानता हूँ जिनका बच्चा जो है म्यूजिक इंडस्ट्री की तरफ चला गया, हालांकि वो भी बहुत बड़ा नाम नहीं कमा पाए, लेकिन उनको सेटिस्फैक्शन रहता है। जब हम उनसे बात करते हैं, पैसा कमाते हैं, वेल टू डू है, तो इस तरह की चीज़ें जो है कहीं ना कहीं प्रेशराइज करके बच्चे भी कई बार जो है वो अपने माँ बाप की शान और शौकत कई बार देखते हैं।
जी।
जब ऑफिसर होते हैं आप तो बहुत सारी चीज़ें आसपास होती हैं, तो वो सोच करके भी कई बार उनके अंदर वो एबिलिटी नहीं होती है, वो कैपेसिटी नहीं होती है, फिर भी वो उधर चले जाते हैं। तो इस प्रेशर से बचने की सलाह आप दे रहे हैं।
मैं कह रहा हूँ जो आपको पसंद है आप करिए और पेरेंट्स भी आपको सही गाइड करें। एंड, uh, और अगर आप गवर्नमेंट जॉब में भी आना चाहते हैं तो वो सेवा की भावना होनी चाहिए। It is a public servants, you are a government servant.
Sir बहुत अच्छी बात है आपने बताई, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो आप लोगों ने सुना कैसे DRM एसएम शर्मा साहब ने आपको इतनी सारी बातें बताई। खासकर बच्चों को और उनके अभिभावकों को हम ये कहना चाहेंगे कि सर की बात को ध्यान से सुनकर अपने जहन में उसको रखें और परवरिश में अपने बच्चों को ये सारी चीज़ें सिखाएं भी, बताएं भी। हर बार आप इंटरव्यू नहीं देखेंगे, लेकिन एक बार दिमाग में रखिए कि कैसे बच्चों को आगे बढ़ाना है। और ये बच्चे केवल आपके ही बच्चे नहीं हैं, ये राष्ट्र की उन्नति का मार्ग प्रशस्त करने वाले पीढ़ी हैं, इसलिए उनका विशेष ख्याल रखें। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।